Hello students, aap sabhi ka swagat hai IGNOU INDIA में एक बार फिर से। आज की video में main apko btane wala hu kaise check kar sakte hain आप अपना असाइनमेंट स्टेटस, आपके असाइनमेंट सबमिट हुए हैं या नहीं हुए हैं। video start करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन कॉल पर प्रेस कर लें ताकि आपको सभी इंपॉर्टेंट वीडियोस के नोटिफिकेशन टाइम पर मिलते रहे। तो chaliye start karte hain video को। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, यह है IGNOU का पोर्टल जहाँ पे आप अपना असाइनमेंट स्टेटस चेक कर सकते हैं। सबसे पहले आप अपना इन्वायरमेंट नंबर एंटर करेंगे। इन्वायरमेंट नंबर एंटर करने के बाद यहाँ से आप अपना प्रोग्राम सेलेक्ट कर दीजिए, फिर उसके बाद सबमिट पे क्लिक करेंगे। जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, इस स्टूडेंट्स के असाइनमेंट सबमिट हो चुके हैं और इनका स्टेटस भी दिखा रहा है। यहाँ पे आपको कोर्स कोड दिया हुआ है और सेशन दिया हुआ है कि आपने किस सेशन के लिए अपने असाइनमेंट सबमिट किए हैं, और साथ ही आपको डेट भी दिखा रहा है कि कब आपके असाइनमेंट अपडेट हुए हैं। अगर आपका असाइनमेंट स्टेटस कुछ ऐसा दिख रहा है तो आपके असाइनमेंट सक्सेसफुली सबमिट हो चुके हैं। उन सभी का कोर्स कोड यहाँ पे मेंशन है, तो आप देख लीजिए आपके असाइनमेंट सबमिट हुए हैं या नहीं हुए। जब आप अपना असाइनमेंट स्टेटस चेक करेंगे, इन केस आपका एनवायरनमेंट नंबर not found दिखा रहा है तो इस स्थिति में आप टेंशन ना लें, आपके असाइनमेंट मार्क्स अपडेट होने में थोड़ा टाइम लगेगा because अभी असाइनमेंट सबमिट हुए हैं सभी बच्चों के, तो वो धीरे-धीरे ही अपडेट हो पाते हैं। ऑलमोस्ट एक दो महीने का टाइम लग जाता है असाइनमेंट मार्क्स अपडेट होने में, तो आप चेक करते रहें बीच-बीच में आपके असाइनमेंट मार्क्स अपडेट हुए हैं या नहीं हुए हैं। और अगर आपने अपने असाइनमेंट सबमिट करे हैं तो आपके पास एविडेंस होगा। इन the end अगर आपके असाइनमेंट मार्क्स अपडेट नहीं होते तो आप अपने आरसी पे दिखा के उसे अपने असाइनमेंट मार्क्स अपडेट करा सकते हैं। आपके पास एविडेंस होना चाहिए कि आपने अपने असाइनमेंट सबमिट करे हैं। एंड एक क्वेश्चन आ रहा था बहुत सारे स्टूडेंट की ओर से, सर हमें कैसे पता चलेगा हमारे असाइनमेंट रिजेक्ट हुए हैं या नहीं, क्योंकि त्रिवेंद्रपुरम आरसी ने जब अपने रिजेक्ट असाइनमेंट लिस्ट जारी करी थी उसके बाद बहुत सारे स्टूडेंट्स के यही मैसेज आ रहे थे, सर हमें कैसे पता चलेगा कि हमारे असाइनमेंट अब रिजेक्ट हुए हैं या नहीं। तो मैं उन सभी स्टूडेंट्स को बता देना चाहता हूँ, ये जो लिस्ट जारी करी गई थी त्रिवेंद्रपुरम आरसी की ओर से, ये एक पर्टिकुलर रीजनल सेंटर की ओर से लिस्ट जारी करी गई थी। ऐसा कोई वे नहीं है जिससे आप यह चेक कर सकते हैं कि आपके असाइनमेंट रिजेक्ट हुए हैं, एक्सेप्ट हुए हैं या रिजेक्ट हुए हैं तो किस कारण हुए हैं। जब तक आरसी कोई ऐसा नोटिफिकेशन जारी नहीं कर सकती है तो आपको नहीं पता चलेगा कि आपके असाइनमेंट रिजेक्ट हुए हैं या एक्सेप्ट करे गए हैं, अनटिल आपका असाइनमेंट स्टेटस अपडेट नहीं होता है। तो I hope ये वीडियो आप सभी के लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम उसका रिप्लाई देने की कोशिश करेंगे। और अगर आपने हमें Telegram पर ज्वाइन नहीं करा तो Telegram पर ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे हम सभी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन की पीडीएफ अपलोड करते रहते हैं और आप स्टूडेंट्स के साथ भी इंटरेक्ट कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं। video को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको सभी इंपॉर्टेंट वीडियोस के नोटिफिकेशन टाइम पर मिलते रहें।